नमस्कार दोस्तों मैं आज़े स्वागत करता हूँ आप सभी लोगों का टेक्निकल शिवांची यूटूब चनल में और जैसा के आप लोग थमनेल देखकर समझ चुके होंगे के आज का ये वीडियो जियो से रिलेक्टेड होने वाला है तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा इस वीडियो में आप लोग उसे जियो की इस नई बिग अपडेट के बारे में सारी बाते करने वाला हूँ और वीडियो के अंत में मैं आप लोगों एक चोटा सा ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही फायदे मन होने वाला है तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को पूरा एंट तक जरूर देखिएगा और वीडियो में आगे बढ़ने इस पहले दोस्तों मैं आप लोगों एक चीज जरूर बताना चाहूँगा कि अभी तक भी आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ बेल आइकन को भी दवाईए ताए कि चैनल पर आने वाले सभी वीडियो की जानकरिया आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो शुरूर कर लेता हूँ जैसा कि दोस्तों आप लोग वो पता होगा कि 10 अक्टूबर से जियो जो भी अपनी सर्विसिस देता आ रहा था उसमें उन्होंने एक चीज और एड़ कर दी है लेकिन दोस्तों इसे सर्विस ना कहके एक नियम कहे तो ज़्यादा अच्छा होगा क्योंकि दोस्तों इस नियम में हमें जियो को कुछ पैसा देना होगा जिसमें कि हमारा कोई भी बेनिफिट नहीं है अब दोस्तों हुआ ये कि राई की नियम आनुसार जियो जो भी अपनी सर्विसिस देता आ रहा था उसमें उन्होंने आई यूसी यानि की इंटल कनेक्ट यूजिस चार्जिस और एड कर दिये हैं अब दोस्तों आई यूसी को मैं आप लोगों को आशान शब्तों में समझाओं तो आप लोग इसे इस परकार समझ सकते हो कि जब भी हम किसी सेम नेटवर्क पर कोल करते हैं तो वो हमें फिरी पड़ता है जैसा कि हम जियो टू जियो फिरी बात कर सकते हैं या एटल टू एटल फिरी बात कर सकते हैं लेकिन दोस्तों जब भी हम किसी अनदर नेटवर्क पर कोल करते हैं जैसे के हम जियो टू एटल कॉल करेंगे तो उसके लिए जियो को एटल को आयूसी चार्ज यानि की इंटर्फनेट यूजिस चार्ज देने पड़ेंगे और इसका मिनिमम जो कोश्ट होता है वो होता है 0.06 पैसे पर मिनिट जो की दोस्तो ट्राइट ने निर्धारित किये हुए है और ये नियम दोस्तो आज या कल नहीं बनाया हुआ ये दोस्तो नियम काफी सालों से काफी बर्सों से चला आ रहा है अब दोस्तो आयूसी चार्जस लगाने के पीछे जियो ने जो अपने रिजिन्स बताए है वो कुछ इस परकार है तो यहाँ पर दोस्तो जियो का ये कहना है कि जब वो मार्केट में आया था तो उन्होंने डेटा, कॉल, सब कुछ प्रियोफ कोश्ट दिया था अपने सार अपने बन 13,500 करोड रुपे जियो ने बाकी आनदर नेटवर्क्स को दिये हैं और दोस्तो ये जो 13,500 करोड रुपे की राशी है ये जियो ने 1 अक्टूबर 2017 से 31 दिसंबर 2019 तक की आंकी है इसके पीछे दोस्तो दूसरा रिजन ये है कि IUC यानि की इंटरकनेक्ट यूजि समाप्त कर दिया जाएगा ये सोचकर जियो ने अब तक हमसे कोई भी कॉल के उपर चार्जिस नहीं लिये थे लेकिन दोस्तो अब ट्राई फिर से ये कह रहा है कि IUC यानि की इंटरकनेक्ट यूजिस चार्जिस को हटाया नहीं जाएगा बलकि इसके उपर पुन है विचा किया जाएगा इसलिए दोस्तो जियो ने भी IUC अपनी कॉल्स पर चालू कर दी है अब दोस्तो सवाल यह उठता है कि जियो के किस्टमर्स को IUC चार्जिस देने पड़ेंगे और किन कस्टमर्स को नहीं देने पड़ेंगे तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि 10 अक्तूब एक्स्ट्रा पैसे देख लिए IUC मिनिट्स भी बाय करनी पड़ेंगी जैसा कि आप लोग अभी इसी स्क्रीन शोट में देख सकते हो कि जियो का जो फेमस रिचार्ज होता था 3.99 वाला उसके आप लोगों को अभी 3.99 प्लस 10, 3.99 प्लस 20 उसके बेनिफिट में आप लोगो को यहाँ पर कुछ IUC मिनिट्स भी देखने को मिल रही है जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं 10 रुपए पे आप लोगों को 124 मिनिट्स IUC मिलेंगी और 20 रुपए पे आप लोगों को 249 IUC मिलेंगी तो इस परकार से अब जो जियो के रिचार्ज होने वाले हैं वो सार होंगे दोस्तो ये वीडियो काफी लंबी हो रही है इसलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर खतम करता हूं और दोस्तो जियो का कौन सा रिचार्ज आपको सबसे बैस्ट पढ़ने वाला है प्लस जियो की इस नई अपडेट के रिगार्डिंग में आप लोगों को एक वीडि कर लिजिए और वीडियो को लाइक प्लस अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर कीजिएगा धन्यवाद